Hello friends, this is Ayon and welcome you in the YouTube channel Bonsai Tricks and a lot more दोस्तों मानी प्लाइन को स्रिफ पानी में कैसे ग्रो करते हैं उसके बारे में इस वीडियो में मैं बात करूँगा मानी प्लाइन को ग्रो करने के लिए और मानी प्लाइन को बहुत ही खुबसुरोद राखने के लिए फर्टिलाइजर प्रे कैसे बानाते है इस वीडियो में उसको भी सिखाऊंगा और कुछ सिक्रेट टिप पी सिखाने जा रहा हूं इस वीडियो में I am going to disclose some of my secret tips and tricks. So, let's start the journey. First of all, you need to prepare the cuttings for मानी प्लाइन. मानी प्लाइन को ग्रो करने के लिए पहले आप कार्टिंग को प्रिपेर कर लिजिए. 6 से 7 इंचेस तक आपका कार्टिंग होना चाहिए. पानी में आप मानी प्लाइन के कार्टिंग को छोड़ दे और every alternative day पर पानी बदल दीजिए. Friends, can you see after 10 days it has rooted? 10 दिनों के बाद बहुत ही खुबसूरत रूट आ गया. Now, we have to make a bundle out of this rooted मानी प्लाइन. इस रूटेट कार्टिंग को हम एक बांडल में बांद लेंगे और उसके जो बटम का लिप है उसको हम रिमूब कर देंगे. Otherwise, पानी में ओब बटम का लिप रॉट हो जाएगा और आपका पानी को गंदा कर देगा. You have to prune some of the lower lips, otherwise it gets rotten in the water. दोस्तो एक बात का हमेसा ध्यान रखिए कि नौट जो बांद रहे हैं उस नौट को आप लूज से बांद दिए, otherwise आपका प्लाइन मर जाएगा. दोस्तो मानी प्लाइन को कभी भी फूल सान में नहीं रखना चाहिए, उसको सेमी सेड़ एडिया में रखना चाहिए. Always keep मानी प्लाइन इन सेमी सेड़ेट एडिया. Now you have to place your rooted cuttings in water. बारिस का पानी सबसे अच्छा होता है, लेकिन अगर आप बारिस का पानी नहीं ढून पाए, तो आप एक पानी को एक ओपेन बाकेट में ओवानाइट या 24 आवर्स तक रख दिजिए. उससे पानी में जो खामपूल केमिकल होता है वो रिमूब हो जाएगा और आपका पानी बिल्कुल तयार हो जाएगा. चलिए आप बात कर लेते हैं पानी को कैसे बदलता है. How to change the water in 5 easy steps. पहले आप एक सैंपू का बटल लेजिए उसके टॉप को रिमूब कर दीजिए. नाव टेक पीस आप पाइप. ओपन दे लिड. तब फिटिंग सुट भी टाइट फिट ये टाइट से फिट होना चाहिए. नाव फूल इट विट प्लायर एक प्लायर के मदद से पूल कर लेजिए. और बटम एक होल बना दीजिए. मेके होल अट बटम आप ये सैंपू बटल. For more interesting craft ideas like that visit my other channel can you make it. The link is given in the description below. दोस्तो ऐसे ही interesting ideas के लिए मेरे other channel can you make it पर जाएए. लिंक description box में दिया गया है और उस channel को भी subscribe करेए. You have to change the water once in a week. दोस्तो हफ्तो में एक बार आपका ये वाटर बदलना ही चाहिए. एक बात तो मैं कहना भूली गया कि जब आप वाटर चेंज कर रहे हैं तब आप आपका पाइप को इधार उधार भूमाते जाए ताकि सरे हुए लीप्स, सरे हुए रूट्स निकल जाए. दोस्तो टर्न यूर पाइप हेर और तो रिमूब अल देब्रीज. दोस्तो अगर आपको ऐसा ही कोई ट्रिक चाहिए और नए नए चीज सीखना चाहिए तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब किजिए. चलिए आप बात करते हैं फार्टिलाइजर के बारे में. आप 2020-20 NP के फ़र्टिलाइजर लीजिए, I am taking 2020-20 NP के फ़र्टिलाइजर अब हाफ स्पून, I am keeping water overnight. राद भर पानी को ऐसे ही छोड़ देने के बाद, आप हाफ स्पून तक NP के फ़र्टिलाइजर उस पे डाल दीजिए और अच्छे तरह से मिला लीजिए. Mix it very well, it is very necessary. If you don't take it seriously and mix it quickly, then you may kill your plant. So mix it thoroughly and give it to your money plant. That will keep your money plant healthy and happily growing. I have shown the result at the end of the video, so watch the video till end. मैं इस वीडियो को रेजल्ट अंत में दिखा दूंगा, तो वीडियो को अंत तक देखते जाई. Now, चलिए सीखते कैसे फर्टिलाइजर स्प्रे बनाते हैं. Let's start to learn the journey to make fertilizer spray. Take 1-4 टेबिल स्पून अप एनफी के फर्टिलाइजर and dissolve into 1-liter water. आप 1-4 स्पून तक एनफी के फर्टिलाइजर लीजिए और 1-liter spraying can पे इसको अच्छे तरह से डाल दीजिए. Now, add water. मैं पानी मिला रहा हूँ इसके साथ. आप पानी को बैसे ही overnight छोड़ दीजिए. खुला हुआ बर्टन पर. ताकि पानी का harmful chemical बाहर आजाए. और उसके बाद spray bottle में डाल दीजिए. Now, screw the lid on it and shake it vigorously. दोस्तो अगर इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी तक्लिप आए, कोई language problem आए, तो मेरे को ज़रूर कंटक कीजिए और comment section पे लिख के जाना ही है, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा. Spray 2 times per week. Can you see how much the leaves had grown in just 5 days? Now, दोस्तो एक महिन में इस प्लान का अन्बिलिबबल ग्रोथ दिखिये. Let's see the growth in just 1 month. Friends, do you like the video? If yes, then like, comment and share and don't forget to subscribe my channel for regular update. I am Ayon from Bonsai Tricks and a lot more. And if you have any queries, then let me know in the comment section below. दोस्तो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो like, comment और share कर दीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए. दोस्तो, मानी प्लान वास्तु के हिसाब से बेस्ट होता है, और घर में खुसियाली लाती है. आप हो की पैसो की बरसात कोई आना जाये चोड, मैं हूँ Ayon from Bonsai Tricks and a lot more. Goodbye.